वेलकम फ्रेंड्स मैं मनीशियनी स्वगत करता हूँ आप से भी का फ्रेंड्स आज हम एक एंडोक्राइन सिस्टम पर डिसकस करेंगे और उसमें हमारा आज का टोपिक रहेगा हार्मोन आज क्याबल हम हार्मोन की डेफिनेशन और उसकी विशेशते हैं देखने वाले हैं तो फ्रेंड्स अनतसत्रहई विज्ञान के जनक कौन है तो थोमस एडिशन को अनतसत्रह विज्ञान के जनक कहते हैं हार्मोन सब्द किसी ने दिया था तो स्टार्लिंग ने 1905 में हार्मोन सब्द दिया था अब हम डेफिनेशन देखेंगे फ्रेंट्स वाट इज हार्मोन तो ऐसे जटील कार्बनिक योगी जो एंडोक्राइन गलेंड दवारा सत्रावित होकर विशिस्ट लक्ष य कोशिकाऊं के कारिये को परभावित करते है एंडोक्राइन गलेंड का मीनस एफ्रेंड ऐसे अंतर 17 वी गरंतियां जो स्क्रेशन करती हैं उन्हें हम हार्मोन कहते हैं एक नेट्स डेफिनेशन एफ्रेंड हार्मोन सुक्स मातरा में सिक्रेट होने वाले एपोस्चक रासाइनिक पदार्थ हैं जो अंतर कोशी की संदेश वाग के रूप में कारिये करते हैं नेक्स्ट है फ्रेंट्स हार्मोन की विशेशता हैं क्या है तो हार्मोन है वो एंडोक्राइन गलेंड दवारा सीधे ही रुदीर में सिक्रेट के जाते हैं सेकिंड है कि हार्मोन प्रोटीन या स्टेरोइड के बने होते हैं नेक्स्ट है हार्मोन जल में वीले ये होते हैं फ्रेंट्स हार्मोन जल में गुल सकते हैं इसी के साथ हार्मोन प्रोटीन और स्टेरोइट से बने होते हैं इन पर हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे नेक्स्ट है फ्रेंड्स अपना टोपिक विशेश्थाओं का कि हार्मोन का संचे नहीं होता हार्मोन है उनको बोडी स्टोर नहीं करती है जैसे ही सिक्रेट होते हैं काम में ले लिए जाते हैं नेक्स्ट है इनका अनुभार एंजाइम से कम होता है नेक्स्ट है हार्मोन कार्वनिक योगिक होते हैं आपरकार काारवनिक योगिक नहीं है फ्रेंडस कार्वनिक योगिक हैं तो next वीडियो में हम एंडोकरेन और एकजोकरेन गलेंट के बारे में डिसकस करेंगे हर्मोन के परकार का डिसकस करेंगे